फिरियादी लक्ष्मण पावड़े ने सावनेर तालुका के खापा पुलिस स्टेशन के तहत वाकोड़ी से सड़क निर्माण स्थान से रोड रोलर चोरी होने की शिकायत खापा पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई थी। खापा पुलिस के अनुसार वलनी निवासी भाजपा नेता पुत्र पंकज तांदुलकर को भानवी की धारा तीन सौ नवासी के तहत चोरी के रोलर की जांच के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। इंस्पेक्टर अजय मानकर के मार्गदर्शन में आगे की जांच की जा रही है।
जैसा कि इस मामले में क्षेत्र के एक वरिष्ठ भाजपा नेता के बेटे को गिरफ्तार किए जाने से विभिन्न चर्चाएं चल रही है और राजनीतिक माहौल भी गरमाया है। मामले की विस्तृत जानकारी पर नजर डाली जाए तो ठेकेदार लक्ष्मण पावड़े को पाटन सावंगी से सिंदेवानी तक सड़क के लिए दो साल के रखरखाव का अनुबंध किया गया था, जहां रास्ते पर खड़ा रोलर चोरी की सूचना खापा थाने को दी गई थी। घटना के आरोपी पंकज अशोक तांदुलकर को बीती रात करीब 10 बजे गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस जांच में सहयोग करने से पहले तबीयत खराब होने पर उसे इलाज के लिए खापा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया। डॉक्टर की सलाह पर उसे मेयो अस्पताल रेफर किया गया। आरोपी को आगे की जांच के लिए 12 सितंबर को सावनेर अदालत में पेश किया गया और चोरी के रोलर और अपराध में शामिल अन्य आरोपियों की जांच के लिए तीन दिन की पुलिस हिरासत की मांग की गई, ताकि चोरी हुए रोड रोलर को जब्ती करने तथा बंद रोलर को स्थानांतरित करने के लिए अन्य वाहन और घटना में शामिल अन्य आरोपी की गिरफ्तारी हेतु आरोपी पंकज की पुलिस कस्टडी की मांग की गई। वहीं न्यायालय द्वारा पुलिस कस्टडी की मांग को नकारते हुए आरोपी को जमानत दे दी, जिससे खापा पुलिस को संदेह की नजर से देखा जा रहा है। खापा पुलिस ने आरोपी और घटना के अन्य विवरण के बारे में जानकारी जुटाने के लिए शीर्ष अदालत का सहारा लेती है या नहीं, यह चर्चा का विषय बना हुआ है। तो वहीं न्यायालयीन आदेशानुसार आरोपी को अगले तीन दिन दोपहर 12 से 3 बजे तक पुलिस स्टेशन खापा में हाजिर रहकर खापा पुलिस के सहयोग करना है। मामला क्षेत्र के भाजपा नेता पुत्र से संबंधित होने से सभी की निगाहें लगी हुई है। बीसीएन न्यूज के लिए सामने से किशोर ढुंढुले की रिपोर्ट।